होंगार्ट बहाली को लेकर अभ्यर्ती हुए आक्रोश जिलादिकारे सुपरत सेंसे मिलने के लिए पिछले एक साल से होंगार्ट बहाली के लिए 2011 में आवेदन लिया गया था जिसके बहाली 2022 में हुई वही जिसके बाद से लगातार कई अभ्यरती अपनी बहाली को लेकर पिछले एक सालों से जिलादिकारी कार्याले का चक्कर काट रहे हैं इन लोगों का कहना है कि गया जिला सहित अन्य जिलों में दूसरी लिस्ट निकाली गई और जो सीट खाली हुई उन पर इन अभ्यरतियों की बहाली हुई लेकिन भागलपूर जिले में आज तक दूसरी लिस्ट नहीं निकली जिसको लेकर अभ्यरती लगातार चक्कर काट रही है वही इन लोगों का आरोप है कि इतने दिनों में जिलादिकारी से मातर एक बार मुलाकात करने दी गई उन्हें इसके बाद से ये लोग लगातार जिलादिकारी कार्याले आ रही है लेकिन जिलादिकारी से मुलाकात नहोने के कारण अभ्यरती आक्रोशित हो रही है इन लोगों का कहना है कि उपमुख्यमंत्री से भी इन लोगों ने मुलाकात की थी लेकिन यहां जिलादिकारी से मुलागात नहीं हो पा रही जिसको लेकर ये लोग आक्रोशित हो गई हैं जितने भी लरकारे लरके हम लोग सभी अब भ्यारती पास हुए है सभी को जो सीट बचा हुआ है उस सीट पे हम लोग को लिया जाए लेकिन पिछले बार से यही हो रहा है अँसाइब को निकाल देते है लोटा दिया जा रहा है सिंगल हमी है पचास के बेसमें और मेरे जैसा किसी नहीं है उसके बावजूद भी नहीं हो रहा है इसमें से सभी लर्के को जौंस परताल करके लेना चाहिए था मेरिट लेकिन जौंस परताल करके लिया नहीं गया नमर देख करके इसे उठाया गया बाद में भेरिप्रिकर्शन बहुत से लर्का छटा गिया है अभी लगभग 79-70 का सिकंदर आता है उसके बावजूद भी हम लोग का नहीं हो पा रहा है मेरा नम सिकंदर कुमार सिंग्वा आरेन फैमिली रेस्टोरेंट आरेन पैलेस मकंदपुर चौप एनेचे कटिस नवगचिया आरेन रेस्टोरेंट मिले एक से बढ़कर एक लजीज जाएके दार व्य किस्वात का ले आनन नवगचिया का बेहद आधोनिक वखुप सूरत रेस्टोरेंट आरेन फैमिली रेस्टोरेंट मकंदपुर चौप एनेचे कटिस नवगचिया भागलपुर हूम डिलीवरी की सवधा है उपलव संपर्क सूत्र 620-7280-335